Okay so guys Samsung Galaxy A52s 5G smartphone में October का update 16 October को आया था और इस अपडेट को मैंने अपने फोन में 17 October को मॉर्निंग में इंस्टॉल किया था और इसके इंस्टॉलेशन वाली वीडियो में मैंने आपको इसका क्विक रिव्यू करके दिखाया था। साथ ही इस अपडेट को इंस्टॉल करने के तुरंत बाद में फोन की परफॉर्मेंस काफी ज्यादा स्लो डाउन हो गई थी, तो मैंने आपसे इस अपडेट को फिलहाल के लिए स्किप करने को कहा था क्योंकि 24 आवर तक मैं फोन को यूज करूंगा, उसके बाद में ही आपको कंप्लीट बता पाऊंगा कि आपको ये अपडेट अपने फोन में इंस्टॉल करना है या नहीं करना है, क्योंकि अपडेट को इंस्टॉल करने के तुरंत बाद तो फोन की परफॉर्मेंस काफी ज्यादा स्लो हो गई थी और ऐप ओपनिंग एनिमेशंस भी बहुत ही ज्यादा स्लो हो गए थे। तो अगर आपने इस अपडेट को अपने फोन में इंस्टॉल कर लिया है तो आपको तो पता होगा कि फोन को अपडेट करने के बाद में परफॉर्मेंस किस तरह की मिल रही है। लेकिन अगर अभी तक आपने इस अपडेट को इंस्टॉल नहीं किया है तो फाइनली आज की ये वीडियो आपके लिए ही है, तो प्लीज वीडियो को एंड तक जरूर देखना, आपके सारे डाउट्स इस अपडेट को लेकर I hope कि क्लियर हो जाएंगे। सो ये वीडियो मेरे बनाने का मकसद यही है कि उस वीडियो में मैंने आपसे ये कहा था कि अभी आप इस अपडेट को स्किप करना और मैं इसके फुल रिव्यू वाली वीडियो में आपको बता दूंगा कि आपको अपडेट को इंस्टॉल करना है या नहीं करना है। तो देखिए, अपडेट को जब मैंने इंस्टॉल किया था तो इंस्टॉल करने के तुरंत बाद में क्या हुआ कि फोन की जो परफॉर्मेंस है वो बहुत ज्यादा स्लो डाउन हो गई थी और अपडेट के इंस्टॉलेशन के लगभग 15 से 20 मिनट या फिर आधे घंटे तक फोन की परफॉर्मेंस बहुत ज्यादा खराब हो गई थी। उसके बाद मैं फोन को यूज करते करते जैसे जैसे मैं फोन को यूज कर रहा था फोन की परफॉर्मेंस एज यूजुअल देखने को मिली। मतलब फोन की जो ऐप ओपनिंग एनिमेशन है उसमें जो लैग्स वगैरह आ रहे थे वो मुझे बाद में देखने को नहीं मिले और वो बिल्कुल स्मूथली रन कर रहे हैं, जैसा कि आप यहां पर देख सकते हैं। तो, तो फोन फिलहाल के लिए स्मूथ है, कुछ भी परफॉर्मेंस को लेकर डाउनग्रेड नहीं किया गया है फिलहाल के लिए सैमसंग की तरफ से। इस अपडेट में कोई भी प्रॉब्लम नहीं है गाइस, परफॉर्मेंस यहां पर आपको अच्छी देखने को मिलेगी। और साथ ही इंस्टॉलेशन के तुरंत बाद में जो नोटिफिकेशन पैनल था उसमें डबल स्वाइप डाउन करने पर यहां पर कुछ शटर्स देखने को मिल रहे थे, उसे भी यहां पर फिक्स कर दिया गया है। सो लॉन्ग टर्म यूज करने के बाद में ही ये सारी चीजें मैंने नोटिस की, इसीलिए मैं ये वीडियो बना रहा हूं, क्योंकि उस वीडियो में मैंने आपसे मना कर दिया था कि फिलहाल के लिए अभी आप इस अपडेट को स्किप कीजिए। फोन का नोटिफिकेशन पैनल भी एकदम स्मूथली वर्क कर रहा है और सभी एनिमेशंस बिल्कुल अच्छे से काम कर रहे हैं। तो यहां पर जैसा कि आप देख सकते हैं फोन फिलहाल के लिए स्मूथ है, कोई भी यहां पर प्रॉब्लम आपको देखने को नहीं मिलेगी, जो कि काफी अच्छी बात है सैमसंग की तरफ से। अभी तक यहां पर कोई भी ऐसा डाउनग्रेड नहीं किया गया है, लेकिन फिर भी इन फ्यूचर किसी भी अपडेट को आप अपने फोन में जब डाउनलोड करेंगे तो रिव्यू वीडियो देखकर ही डाउनलोड करना। सो, फिलहाल यहां पर देख सकते हैं एज यूजुअल जो यहां पर हमें परफॉर्मेंस है वो देखने को मिल रही है। जैसा कि आप देख सकते हैं फोन अभी भी बहुत ही स्मूथली वर्क कर रहा है। और कुछ कमेंट्स भी आ गए थे कि यार फोन को कुछ टाइम तक यूज करने के बाद में फोन की परफॉर्मेंस ठीक है। सो अगर आपने अभी तक इस अपडेट को अपने फोन में इंस्टॉल नहीं किया है तो यार डेफिनेटली कर लो, कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। मैंने आपको इसीलिए कहा था कि अपडेट को अभी स्किप करना, मैं आपको फुल रिव्यू वीडियो में बता दूंगा कि आपको इस अपडेट को इंस्टॉल करना है या नहीं, तो डेफिनेटली से कर लीजिए, कोई भी प्रॉब्लम आपको नहीं आने वाली है। यहाँ पर बैटरी ड्रेनिंग और हीटिंग जैसे भी कोई भी इशू नहीं है। फोन की बैटरी जो है वो मेरे, अ, यूजेस पैटर्न के अकॉर्डिंग मुझे एज यूजुअल बैटरी बैकअप देखने को मिल रहा है। कोई भी यहाँ पर मैंने डाउनग्रेड नोटिस नहीं किया है और ना ही कुछ यहाँ पर मुझे इंप्रूवमेंट्स देखने को मिले बैटरी में।
एज यूजुअल बैटरी यहाँ पर जो है वो मुझे देखने को मिल रही है। सो बैटरी बैकअप सभी का अलग अलग यूजेस पैटर्न के अकॉर्डिंग आपको अलग अलग बैटरी बैकअप मिल सकता है। सो फ़िलहाल मेरे डिवाइस में कोई भी बैटरी ड्रेनिंग जैसे इशू इस अपडेट के बाद में नहीं आए हैं। सो डेफिनेटली से आप इस अपडेट को अपने फोन में इंस्टॉल कर सकते हैं, यहाँ पर कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। उसी के साथ ही यहाँ पर आप देख सकते हैं जो शटर स्पीड है वो सितंबर अपडेट के मुकाबले यहाँ पर मुझे स्लाइटली फास्ट देखने को मिला। देखिए शटर स्पीड भी यहाँ पर जो है वो स्लाइटली थोड़ी सी फास्ट कर दी गई है, जो कि सितंबर के अपडेट के बाद में थोड़ी स्लो हो गई। साथ ही फिंगरप्रिंट स्कैनर भी यहाँ पर ठीक काम कर रहा है। सितंबर के अपडेट के बाद में थोड़ा सा स्लो हो गया था, लेकिन अभी फिलहाल के लिए यहाँ पर जो फिंगरप्रिंट स्कैनर है वो काफी रेस्पॉन्सिव हो चुका है। मतलब पहले जो सितंबर का अपडेट इंस्टॉल किया था उसमें क्या होता था कि जब हम फिंगरप्रिंट को लगा रहे थे तो वो रिकॉग्नाइज भी नहीं कर रहा था, लेकिन अभी फिलहाल के लिए यहाँ पर ऐसी कोई भी प्रॉब्लम आपको देखने को नहीं मिलेगी। मोस्ट ऑफ the time ये फिंगरप्रिंट को रिकॉग्नाइज कर लेता है, तो यहां पर कोई भी प्रॉब्लम आपको नहीं आने वाली है। अगर आपने इस अपडेट को इंस्टॉल कर लिया है तो आप भी अपना जो एक्सपीरियंस है इस अपडेट को इंस्टॉल करने के बाद में किस तरीके आपको परफॉर्मेंस मिल रही है, क्या कुछ इंप्रूवमेंट्स देखने को मिला, अगर कुछ डाउनग्रेड हो तो वो भी आप प्लीज मुझे कमेंट करके जरूर बताना, क्योंकि जिन लोगों ने अभी तक इस अपडेट को इंस्टॉल नहीं किया है वो और वो स्किप करना चाह रहे हैं अभी भी, तो आपका फीडबैक देख के वो जरूर से कुछ डिसीजन ले पाएंगे कि इस अपडेट को अपने फोन में इंस्टॉल करना चाहिए नहीं करना चाहिए। वैसे अकॉर्डिंग टू मी आप अपडेट को इंस्टॉल कर सकते हैं। सो फिलहाल यही सब कुछ है इस वीडियो में। I hope आपको वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको वीडियो पसंद आए तो यार जल्दी से इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, और आगे भी इसी तरह की interesting, informative and useful videos के लिए अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो यार क्या कर रहे हो, जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब करो, क्योंकि यहां पर आपको इसी तरह की interesting, informative and useful videos देखने को मिलते रहेगी। सो मैं मिलता हूं आपसे ऐसे इंटरेस्टिंग वीडियो में। Thanks a lot for watching.